Ayurveda के अंदर बाथिंग को लेके, स्नान को लेके बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया गया है। आपका स्नान ये डिसाइड करता है कि आप कौन से पानी से नहाते हो, ठंडे पानी से या फिर गर्म पानी से। नहाने के टाइम आप कौन से साबुन का यूज़ करते हो, कौन से शावर जेल का यूज़ करते हो या फिर कौन से उपटन का यूज़ करते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आप बाथिंग के लिए कौन से Loofah का यूज़ करते हो। ये सभी चीज़ें डिसाइड करते हैं आपकी हेल्थ को और आपकी स्किन की हेल्थ को। मोस्टली लोग स्नान के टाइम प्लास्टिक के Loofah का यूज़ करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हो कि प्लास्टिक के Loofah का यूज़ करना आपकी स्किन के लिए कितना ज़्यादा नुकसानकारक है? इसको लंबे टाइम तक यूज़ किया जाए तो आपकी स्किन के ऊपर रेशिस हो सकते हैं, आपको कोई भी टाइप का फंगल इन्फेक्शन हो सकता है। इवन इसको रेगुलर यूज़ करने से आपको स्किन कैंसर होने के भी चांसेस हो सकते हैं। इसलिए Ayurveda बोलता है कि स्नान के टाइम आप जितना ज़्यादा केमिकल का कम यूज़ करोगे उतनी आपकी स्किन हेल्दी रहेगी। अगर आप स्नान के टाइम प्लास्टिक के Loofah का यूज़ करते हो तो उसकी जगह पे आप एक Natural Loofah का ज़रूर ट्राई करें। ये बनाया जाता है तुरे में से, लेकिन जो हमारी इंडियन तुरे होती है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड होती है। अगर आप इसको इंडियन तुरे में से तैयार करोगे तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड बनेगा। जब भी आप अपनी स्किन के ऊपर उसको रब करोगे आपके स्किन के ऊपर रेशेस आ जाएंगे। एंड इसीलिए इसको बनाया जाता है अमेरिकन तुरई से। ये एक Natural Loofah तो है ही, लेकिन इसके कई सारे फायदे हैं। अगर स्नान के टाइम इसको रब करके स्नान किया जाए तो आपकी स्किन के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन को बढ़ाता है और ब्लड का सर्कुलेशन आपकी बॉडी के अंदर बढ़ने की वजह से आपके जो स्किन के डैमेज टिश्यू है वो बहुत जल्दी रिपेयर होती है और आपकी स्किन के ऊपर नेचुरली ग्लो बढ़ाता है। इसके अलावा ये एक एक्सीलेंट एक्सफोलिएटर है। जब आप इसको आपकी स्किन के ऊपर रब करते हो तो आपकी स्किन के ऊपर जो भी रोम छिद्र है उसमें जो भी गंदगी जमा हुई थी उसको नेचुरली निकाल देता है। इसके अलावा जो भी आपके रोम छिद्र ब्लॉक हो चुके हैं जिसकी वजह से आपको स्वेटिंग नहीं हो रही और जिसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स बढ़ते रहते हैं, तो स्किन को हेल्दी रखने के लिए आपको जितना ज़्यादा पसीना आएगा उतनी आपकी स्किन हेल्दी रहेगी। आपकी बॉडी के अंदर आपकी स्किन के ऊपर जो भी टॉक्सिन्स है वो पसीने के द्वारा बाहर निकल जाते हैं। तो पसीने को बढ़ाने के लिए आपकी जो रोम छिद्र है उसको ओपन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। शावर के टाइम जब भी आप अपनी स्किन पे इसको रब करते हो, इसका आप यूज़ करते हो, तो आपके जो पोर्स है वो ओपन हो जाते हैं और कुछ ही टाइम के बाद जो आपके ओपन पोर्स है वो नेचुरली धीरे धीरे बंद हो जाते हैं। और एक चीज़ कि जिनको शिकायत रहती है सनबर्न की, बार बार टेनिंग हो जाना या फिर अनइवन स्किन की, मीन्स हाथ वाइट होना और कोहनियों का ब्लैक होना, अंडर आर्म का ब्लैक होना एवं गर्दन का ब्लैक होना, और इस कंडीशन के अंदर आप इस Natural Loofah का यूज करते हो तो आपकी जो अनइवन स्किन है उसको इवन करता है। ये Loofah बहुत ही ज़्यादा माइल्ड होता है। आप जैसे इसको पानी में भिगाते हो और आप अपनी स्किन के ऊपर रब करते हो तो इससे आपको रेशेस होने की शिकायत कभी भी नहीं होगी। इवन इसका यूज़ करने से आपकी जो स्किन है वो बिल्कुल भी रेड नहीं होगी और एक ही बार इसका यूज़ करने से जो आपकी स्किन है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और इसका यूज़ करना हंड्रेड परसेंट सेफ है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।